आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ पे बोला है कि कंप्लीट द फॉलोइंग, हमें इस रिएक्शन को कंप्लीट करना है। बेसिकली यहाँ आपको क्या गिवन है, फिनॉल गिवन है, इसकी रिएक्शन हम करा रहे हैं किसके साथ, जिंक और डस्ट गिवन है। तो हमें बताना है कि यहाँ पे कंपाउंड क्या फॉर्म्ड होता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अगर हम क्या लें, फिनॉल, ये हमने क्या लिया है यहाँ, फिनॉल, इस तरीके से, ठीक है। अब हमें इसकी रिएक्शन करानी है किसके साथ, जिंक डस्ट के साथ। किसके साथ करानी है इसकी रिएक्शन, जिंक डस्ट के साथ, ठीक है। तो बेसिकली ये क्या होता है, डिस्टिलेशन ऑफ फिनॉल है, ठीक है। विद जिंक डस्ट हमें यहाँ पे क्या प्रोडक्ट मिलता है, जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं जिंक डस्ट के साथ तो हमें मिलता है बेंजीन, प्लस आपको यहाँ पे एक साइड प्रोडक्ट मिलता है, वो क्या होता है आपका, जिंक ऑक्साइड। ये हमारा क्या होता है, एक साइड प्रोडक्ट होता है, ठीक है। बेसिकली ये आपका क्या है, एक तरीके से डिस्टिलेशन, डिस्टिलेशन। तो हमसे यहाँ पे यही पूछा था कि हमें इसको कंप्लीट करना था कि फिनॉल का रिएक्शन आपने जिंक डस्ट के साथ कराया तो आपको क्या मिला, तो हमें यहाँ मिलता है बेंजीन, जो हमारा क्या होता है, एक एरोमेटिक कंपाउंड है। बेंजीन हमारा क्या है यहाँ पे, एक एरोमेटिक कंपाउंड है, ठीक है। अब इधर अगर हम देखें तो ये आपका प्लस टू में होता है, ये आपका माइनस टू में होता है। यहाँ पे अगर हम मैकेनिज्म की बात करें तो हम इसको थ्योरली एक बार देख सकते हैं। सबसे पहले फिनॉल मेरा कन्वर्ट होता है किसमें, फेनॉक्साइड आयन में। जो फिनॉल है ये कन्वर्ट होता है किसमें, फिनॉक्साइड आयन में, ये हमारा फिनॉक्साइड आयन में। और जो प्रोटॉन रिलीज होता है, जो आपका प्रोटॉन रिलीज होता है वो आपका क्या बनाता है, एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है जिंक से और रेडिकल बना लेता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे होमोलिटिक फिजन होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, होमोलिटिक फिजन होता है, ठीक है। किसका, जो आपका क्या है यहाँ पे कार्बन ये वाला और इसका ऑक्सीजन का, carbon of C of phenyl, phenyl ring, ये आपका फिनाइल रिंग का एंड ओ माइनस, क्योंकि जब ये फिनॉक्साइड बना तो ओ माइनस हो जाएगा। इसके क्लीवेज के बाद जो ओ माइनस है वो इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, एक्सेप्ट करके जिंक से क्या बनाता है, ओ टू माइनस। और आपका जिंक ने आपके दो इलेक्ट्रॉन लूज किए, एक तो यहाँ पे इसको इलेक्ट्रॉन दे के रेडिकल बनाया तो जेड एन टू प्लस में खुद कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पे आपको ये दोनों कंबाइन करके क्या देते हैं, जेड एन ओ। और जो आपका ये रेडिकल बनता है ये इधर जो आपका यहाँ पे जब होमोलिटिक फिजन होगा उसके साथ कंबाइन करके आपको बेंजीन दे देगा, क्योंकि यहाँ जब फिजन होगा तो भी रेडिकल बनेगा तो बेंजीन मिलता है। तो इस तरीके से ये हमारा प्रोसीड करता है और हमें प्रोडक्ट मिलता है बेंजीन और Z N O as a side product, ठीक है। Okay guys, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।